आज आपको किचन की और घर की कुछ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ जो शायद आपने ना कभी कहीं सुनी हो ना कभी देखी हो बहुत ही आपका समय बचाएंगी आपके कुछ पैसे बचाएंगी और आपको इन सब को ट्राइ करके ऐसा लगेगा कि भाई वा अगर इन सारी ट्रिक्स के साथ किचन में काम करा जाए तो काम किता जादा आसान है तो चली शुरुआत करते हैं अपनी सबसे पहले ट्रिक के साथ घर में आजकल तुलसी बहुत जादा मैत्व देती है ठंड का समय है महामारी का समय है वाइरस का समय है हम चाहते हैं अपने को फॉयल मेर राप कर लिजिए। इसको फॉयल रैप करेंगे अपनी तुलसी को तो यह काऒछी दिन प्रिजर्व रहेगे सूखें और आप इसको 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 कर सकते हैं हफस्दे से दस दिन तक यह तुलसी अदम फ्रेश आपको फेल कराएगी आप चाहे تو पत्ते यह देखिए हमने अच्छे से कैसे स्टोर कर लिया है अगली ट्रिक की तरफ चले हमारे घर में हम मिर्चियां जादा ले आते हैं लेकिन कुछ जब इस्तमाल करते हैं उसके बाद फील करते हैं कि यह तो सूखने लग गी है और वही फ्रेशनेस और मजा तो नहीं रहा तो इस इसको डंटल से अलग करेंगे तो आदा वाइरस इसमें लगने का तो लक्षन खतम हो गया कारण खतम हो गया अब क्या करें इसको और काफी जादा दिनों तक बचाने के लिए के एर टाइट कंटेनर ले ले लिए नीचे नूस पेपर या फिर टिशू पेपर बेच्छा ल जादा असान है एक तीखी नोक वाला थोड़ा सा चमश ले लिजिए और ऐसे रब कीजिए अद्रक बड़ी असानी से आपकी छीलती चली जाएगी आपको ज्यादा मेहनत करने की जुरुत नहीं पड़ेगी देखे कितने अच्छे से छील के हमने रख लिया अपनी अद्र और अद्रक काफी जादा दिनों तक प्रिजर्व हो जाएगी अगर आपकी अद्रक आपको जल्दी खृतम हो जाती है घर जाती आ बहुत जादा समय लगता है कोई भी ऐसी जाली ले लिजिए जिसमें छेद हो स्टील की हो तो बहतर रहेगा और ऐसे खीच लिजिए अपनी धनीए के पत्ते को आपके धनीए के सारे पत्ते अलग हो जाएंगे जिससे आपका काफी जादा समय बचेगा यह देखिए कितने ब माइक्रोवेव हो तो रोष्ट कर ले या फिर धूप में सुखा ले मैं तवे पे या एक फ्राइपिन में रोष्ट कर रहा हूं लगवग दो मिनट में इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा ग्रीन से धीरे धीरे ब्राउन हो जाएगी बस आपको क्या करना है जैसी ब हर रोष परेशान होने की जरूरत नहीं यह देखे कितना बढ़िया चाय में मिला ली तुलसी मिक्स कर लेते हैं इसको अच्छे से स्पून से और इसको ढख के कित्ते दिनों तक प्रिज रख लीजे आप और लीजे चाय में तुलसी का स्वाद अगली ट्रिक बहुत ही पहले हलका सा गीला और यह कागज उल्टा करके सूखा एक दम साफ शीशा आपके सामने होगा कुछ और करने की जरूरत ही है ना पैसे वेश्ट करें ना कुछ और करें ऐसी बेहत बहत सारी ट्रिक्स हमारे यूटीब चैनल पे भी अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पे तो इसी के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जो आपको हमारे यूटीब चैनल तक ले जाएगा और आपको पहुत आनन्द आएगा वो सारी ट्रिक्स देखे लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर देखेगा कभी-कभी दोस्तों हमारी हरी मिर्ची घर में रखी हुई सूख चात स्वाद देगा काफी जादा दने तक प्रिजर्व भी होगी आनन्द आएगा आप इस वाइट सॉल्ट को सब्जियों में यूज करेंगे बेहर मिर्ची का स्वाद आएगा मैं चलता हूं कैसी लगी टिप्स ट्रिक्स कमेंट करना जरूर शेयर करना दोस्तों